Good morning students. We have completed chapter 6. Today we will start our new chapter पाठ सात सर्वनाम। संज्ञा शब्दों की जगह बोले जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। बच्चों, संज्ञा शब्द के बारे में हम लोग जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जगह के नाम को हम लोग संज्ञा कहते हैं और यही सर्वनाम कहलाते हैं। कौन? जिन शब्दों का प्रयोग हम संज्ञा शब्दों की जगह करते हैं। और यहाँ पर ये चित्र दिया गया है, इसके माध्यम से हमें समझाया गया है। बच्चों, यहाँ पर देख रहे हैं कि ये एक क्लासरूम है। यहाँ पर ये शिक्षिका, ये टीचर है जो अपने क्लासरूम में बच्चों से कुछ पूछ रही है। बच्चों, अपनी पुस्तक निकालो, शिक्षिका स्टूडेंट से बोल रही है, अपने क्लास के विद्यार्थियों से। ये बच्चा जवाब देता है, मैं पुस्तक नहीं लाया। शिक्षिका बोलती है, तुम पुस्तक लाना क्यों भूल गए? बच्चा जवाब देता है, मेरी पुस्तक कल खो गई थी, इसलिए मैं नहीं लाया। बच्चों, आपने ध्यान दिया कि यहाँ अध्यापिका और बच्चे नाम नहीं ले रहे, बल्कि नाम की जगह अपनी, तुम, मैं, मेरी शब्द बोल रहे हैं। यही सब सर्वनाम है। मतलब शिक्षिका बच्चा का नाम नहीं लेकर बोली, नाम की जगह में बोली, तुम पुस्तक लाना क्यों भूल गए? बच्चा अपने नाम की जगह में बोला, मैं। इस प्रकार यहाँ पर मेरी, है ना? तो इस प्रकार अपनी, फिर यहाँ पर देख रहे बच्चों, यहाँ पर अपनी, मतलब हर स्टूडेंट का नाम नहीं लेकर बोली कि अपनी पुस्तक निकालो। तो बच्चों, ये सारे शब्द सर्वनाम हैं। जो शब्द संज्ञा शब्द की जगह बोले जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं। इसे फिर से रिपीट करते हैं बच्चों, सर्वनाम किसे कहते हैं? तो जो शब्द संज्ञा शब्द की जगह बोले जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं। बच्चों, यहाँ पर हिंदी में बोले जाने वाले कुछ सर्वनाम शब्द इस प्रकार हैं, जैसे मैं, हम, तुम, वह, यह, ये, उन्होंने, उस, आप, क्या, मैंने, वे, सॉरी, कुछ, वे, उसने। तो ये सारे सर्वनाम शब्द हैं। इनका प्रयोग हम नाम के बदले करते हैं, मतलब संज्ञा शब्द की जगह इनका प्रयोग हम करते हैं।
बच्चों, संज्ञा शब्दों की तरह सर्वनाम शब्द भी एक वचन और बहुवचन होते हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण दिया गया है, एक वचन और बहुवचन। मैं एक वचन है, इसका बहुवचन होता है हम, यह इसका बहुवचन होता है ये, उसे इसका बहुवचन है उन्हें। इस प्रकार यहाँ पर तुम, इसका बहुवचन होगा तुम सब, वह इसका बहुवचन होगा वे, मेरा उसका बहुवचन होगा हमारा। बच्चों, इसे अच्छी तरह से याद कर लेना है। तो बच्चों, संज्ञा शब्दों की जगह बोले वाले शब्द, बोले जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। और सर्वनाम शब्द बहुत से हैं। अपने लिए मैं और हम, दूसरों के लिए तुम और तुम सब, जो सामने नहीं है या किसी तीसरे के लिए यह, वे, वह, वे और बड़ों के लिए आप। बच्चों, ये सर्वनाम शब्द है, इन्हें अच्छी तरह से याद कर लेना है। ये एक वचन, बहुवचन और किसके लिए कहाँ पर हम कौन सा उचित सर्वनाम शब्द लगाकर अपने वाक्य को हम लोग सुंदर बना सकते हैं। बच्चों, यहाँ पर जो एक्सरसाइज है हम लोग देखेंगे। सही शब्द छांट कर खाली स्थान भरिए। बच्चों, यहाँ पर जो दिया गया है शब्द, यहाँ से चुनकर हमें इन खाली स्थानों में सही शब्द लिखना है। जैसे पहला है तुम अपना काम करो, इसे मैंने यहाँ से लिया है। दूसरा है वह क्या पढ़ रहा है, या यहाँ से मैंने लिया। तीसरा है मैं अपने स्कूल जा रहा हूँ। चौथा, मोहन को उसकी किताब दे दो। पांचवा, कल मैं अपने मामा जी के घर जाऊंगा। इस प्रकार मैंने लिखा है, इसे ठीक इस प्रकार अपनी पुस्तक में भर लेना है। बच्चों, अगला है नीचे दी गई टोकरी में आप में शब्द आपस में मिल गए हैं, इनमें से सर्वनाम शब्द छांट कर दूसरी टोकरी में डालिए। बच्चों, यहाँ पर ये टोकरी देख रहे हैं, यहाँ पर बहुत सारे शब्द हैं, ये आपस में मिले हुए हैं और यहाँ से सर्वनाम शब्द छांट कर इस टोकरी में लिखना है। तो यहाँ पर जैसे है मेरी, हम, वह, क्या, आपने, कुछ, उसे, ये सर्वनाम शब्द है। और सूरज, कलम, राजा, अजय, रानी, ये सर्वनाम शब्द नहीं है, ये संज्ञा शब्द है। तो बच्चों, इस प्रकार से अपनी पुस्तक को भर लेना है जैसे मैंने लिखा है, साफ और सुंदर अक्षरों में। अगली वीडियो में हम लोग अगला देखेंगे।